हम छी मिथिला के वासी और मैथिली हमर पहचान छी। नमस्कार, kashish news पर हमारा खास कार्यक्रम देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ रश्मि श्रीवास्तव। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर इस कार्यक्रम के शुरुआत में मैंने मिथिलांचल का जिक्र क्यों किया है, क्योंकि मैं खुद मिथिला की बेटी हूं, दरभंगा की बेटी हूं मैं, और आज मेरे साथ जो खास मेहमान जुड़ेंगी वो भी मिथिलांचल की रहने वाली हैं, मधुबनी की बेटी हैं और अब ये सिर्फ मिथिला ही नहीं बल्कि पूरी बिहार की बेटी बन चुकी हैं, देश की बेटी बन चुकी हैं और इन्हें अब किसी पहचान की ज़रूरत नहीं है। maithili thakur, बहुत बहुत आपका स्वागत है हमारे kashish news पर।
Thank you, thank you so much.
कैसा लग रहा है जब लोगों का ये प्यार मिलता है, मतलब बेइंतहा प्यार आपको मिल रहा है, चाहे अगर आपकी जो गाड़ी है अगर वो रोड पर भी रुक जाए तो लोग सेल्फी के लिए बेकरार नजर आते हैं, वो मंजर कैसा रहता है?
बहुत अच्छा लगता है, बहुत स्पेशल फील होता है और आ, सब लोग अपने ही लगते हैं। जिस तरीके से लोगों का प्यार मिलता है, लोग हमें जानते हैं और तो ऐसा लगता है कि वो वो मुझे जान रहे हैं, उसका मतलब है कि उनके घर में मैं किसी न किसी रूप में हूँ, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है।
बिल्कुल। और देखिए, चूँकि मैं, अ, मैंने शुरू में बताया मैं मिथिलांचल की हूँ, दरभंगा की मैं रहने वाली हूँ और आप मधुबनी की हैं, मधुबनी में मेरे पापा काम करते हैं। तो, अ, ये जब आप बिहार भर में फेमस हुई, जब आप शोज़ में गई, कई रियलिटी शोज़ आपने किए और जब एक नई पहचान मिली, बिहार को आपने एक नई पहचान दी है, वो देखकर अखबारों में अपनी तस्वीरें देखकर क्या फील होता था?
मैं बहुत छोटी थी तब मेरी मम्मी बताती थी कि देखो अपने बिहार के जो हैं इनका नाम न्यूज़पेपर में आउट हुआ है। ऐसे हम लोग जिक्र करते थे, अरे देखो अपने वो जो भैया हैं उनका नाम आउट हुआ है क्योंकि उनके इतने परसेंट मार्क्स आए, वो इतने तेज़ है पढ़ने में, तो कभी तुम भी ऐसा काम करो जो तुम्हारा भी नाम न्यूज़पेपर में आउट हो। मैं बहुत छोटी थी जब ये सब बातें होती थी, गाँव में रहती थी मैं और उधर, लेकिन अब वो चीज़ें धीरे धीरे इतनी कॉमन हो गई कि न्यूज़पेपर में मेरा नाम निकलना या फिर मेरी तस्वीर आना, या फिर अभी तो डिजिटल हो गया है काफ़ी चीज़, तो वहाँ पे तो वो चीज़ें मुझे ऐसा लगता है कि जब पहली पहली बार हुआ था तो मुझे ऐसा लगा था कि अरे वाह, एक ये गोल था मेरा जो कंप्लीट हो गया। मम्मी को मैंने दिखाया, मम्मी देखो मेरा नाम आउट हुआ है। उसके बाद धीरे धीरे लोगों का इतना प्यार है, आप सभी का इतना प्यार है, आप अभी मैं इंटरव्यू के लिए मैं कैमरे में बात कर रही हूँ तो मुझे काफ़ी खुशी हो रही है।
बिल्कुल। और जैसे आपने बताया कि आपने अपनी माँ का सपना पूरा किया और आपने अपने कई इंटरव्यू में कहा है कि आपको आपके दादाजी का भी बहुत सपोर्ट रहा, दादा दादी ने आपको जो है काफ़ी सपोर्ट किया आपके सिंगिंग में। कैसे देखती हैं उस सपोर्ट को, आज ये कितना आपके लिए फलदायी साबित हो रहा है?
नॉर्मली क्या होता है हमारे यहाँ के जो होते हैं ना, अ, मैंने और परिवारों में भी देखा है जो हमारे बिहार में पहले ऐसे होता था ना कि सारा फोकस जो होता था कि बेटा लोग पे होता था क्योंकि वो लोग बाहर जाके पढ़ लिख सकते हैं, लेकिन जो लड़कियां होती हैं उनको थोड़ा लेट हम लोग स्कूल में डाला। मेरे साथ भी इनिशियली ऐसा हुआ, लेकिन वो रीज़न वो नहीं था कि मैं लड़की हूँ इसीलिए मुझे लेट स्कूल में डाला गया। रीज़न मेरे पीछे ये था कि मेरे बाबा चाहते थे कि मैं अच्छे से गाऊँ, उस पर फोकस करूँ। तो मैं गाँव में रहते हुए भी मैं सिर्फ बाबा के साथ बैठ के जो वो गाते थे वो सुनती थी, या फिर जो अष्टजाम कीर्तन सुबह से लेके पूरे चौबीस घंटे तक होता है उसमें मैं बैठती थी। तो उस समय मैं इतनी लीन थी कि मुझे लगता था कि यही अब करना है मुझे ज़िंदगी भर। फिर जब मैं सात साल की हुई तब मुझे दिल्ली लेके आए पापा। फिर मेरा डायरेक्ट मेरा एडमिशन पाँचवीं छठी से मेरा शुरू हुआ मेरा पढ़ाई लिखाई। तो मुझे लगता है कि वो जो फेथ उन्होंने किया मुझ पर, जो विश्वास किया, एक लड़की होते हुए, पोती होते हुए, वो भी मैं अपनी चाचा के भी मेरे सिर्फ दो बेटे हैं और अपने यहाँ पे मैं मतलब मैं सिर्फ इकलौती बेटी हूँ, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा लाड प्यार मिला अपने दादाजी से भी, खूब सारा प्यार करते, खूब सारा गीत सुनाते हैं, तो उससे मुझे बहुत ऐसा फील हुआ कि उनको खुश करने के लिए मैं और गाने सीखूँ।
अच्छा, एक लौती बेटी आप हैं।
तो वो चीज़ करते करते वो चीज़ मैं अब खुद को खुश करने के लिए मैं, मैं गाना शुरू की।
और अ, आपके पापा भी हर जगह आपके साथ रहते हैं, चाहे आप कहीं भी इंटरव्यू में जाओ, मतलब कहीं भी आप जाओ, किसी भी जगह जाओ, आपके पापा आपकी परछाई बनकर आपके साथ रहते हैं। ये एक बेटी के लिए ना मैथिली बहुत गर्व की बात है कि उनके पापा का जो लोग कहता है कि माँ का आंचल अ, उस बच्चों के सर पे होता है, लेकिन आपके साथ आपके पिता का साया हमेशा आपके साथ आशीर्वाद बनकर है। क्या लगता है ये
वो तो है ही, कोई भी मुझे देखता है मुझसे पहले मेरे पिताजी को देखते हैं सब, और फिर पिताजी के पीछे मुझे देखते खड़े तो पहचान लेते हैं कि अच्छा ये मैथिली है।
हाँ।
तो इसी तरीके से होता है, काफ़ी अच्छा लगता है। मैं अपने आप को अभी भी इमेजिन नहीं कर सकती कि मैं कहीं जा रही हूँ और मेरे पिताजी मेरे साथ में नहीं हो उस समय, तो मुझे मैं काफ़ी घबरा जाऊँगी ये सोच के। तो मुझे लगता है कि मैं काफ़ी कंफर्ट महसूस करती हूँ पापा के आसपास।
ओके। और मैथिली, अभी चूँकि सोशल मीडिया का ज़माना है, यूट्यूब पर खास करके इंस्टाग्राम के जो आपके एक छोटे छोटे रील्स होते हैं जो आप गाने के ज़रिए जो डालती है, उसे काफ़ी ज़्यादा प्यार मिलता है, लोग लाइक्स करते हैं और उसे रिक्रिएट भी करते हैं, आपको टैग किया जाता है। हमने देखा है आप सोशल मीडिया पे उसे अपने स्टोरीज़ में शेयर करती हो, तो लोग इससे ना आपके प्रति उनका जो लगाव है वो ज़्यादा बढ़ रहा है कि अरे हमारे स्टोरी को मैथिली ने शेयर किया है, तो वो उसे फिर से शेयर करते हैं। तो ये लोगों का जो प्यार है ना, कैसा कुछ अलग महसूस होता है या जिस तरीके से ये प्यार मिल रहा है?
मैं ये चीज़ें एक्चुअली बहुत नेचुरली मेरे अंदर आई। मैं जब बहुत छोटी थी तो मैं रियलिटी शोज़ में जाती थी, वहाँ पे हम लोग काफ़ी सारे सेलिब्रिटीज़ से मिलते थे और हम लोग छोटे-छोटे बच्चे होते थे, कंटेस्टेंट होते थे ढेर सारे। तो उस समय जब सेलिब्रिटीज़ इंटरेक्ट करते थे ना, तो वो लोग बहुत ही लिमिटेड समय के लिए आते थे, काफ़ी लोग फ़ोटो नहीं खिंचवाते थे, काफ़ी लोग बहुत स्ट्रिक्ट होते थे, काफ़ी सारे सेलिब्रिटीज़ उसमें लीनिएंट भी होते थे, अच्छे होते थे। तो मैं, मैं ज़्यादा कुछ नहीं, मैं बस ये ऑब्जर्व करती थी कि हम पे कैसा असर पड़ता है अगर हम लोग सामने सेलिब्रिटीज़ को देखते हैं तो हम कितने खुश होते हैं जब हम अपने फेवरेट आर्टिस्ट को देखते हैं सामने। तो मैं चाहती थी अगर, अगर मेरे साथ कभी ऐसा हो कि मुझे लोग जान रहे हैं, मेरे साथ फ़ोटो खिंचाने आ रहे हैं, तो मैं भी वैसा एक माहौल बना के उनको दूँ ताकि उनको कंफर्ट महसूस हो, उन्हें लगे कि हाँ ये हमारी फेवरेट आर्टिस्ट हैं तो हमें अच्छा लग रहा है।
कंफर्ट फील हो।
तो वो चीज़ें मेरे अंदर उसी समय से आ गया जब से मैं देखते आई दूसरे आर्टिस्ट्स को। तो
बिल्कुल, और ये होना भी चाहिए मैथिली, क्योंकि जब आप अपने फैंस को प्यार देती है ना, तभी ये प्यार जो है वो दुगुना चरगुना बढ़ता है। और ये एक तरह से समझिए तो जो कलाकार होते हैं उनका सबसे बड़ा आशीर्वाद उनके फैंस ही होते हैं।
जी जी, ये तो है।
बिल्कुल। तो और मैथिली साथ ही अगर बात करें तो अ, कई सारे अ, जो सिंगर्स हैं उनके गाने आप अपने वर्जन में गाती है, इससे भी लोग अ, लोग जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। तो कभी ऐसा हुआ है कि किसी सिंगर का गाना आपने अपने वर्जन में गाया हो और उनका कुछ संदेश आया हो कि मैथिली खुश हुए या देख के अच्छा लगा?
काफ़ी बार जब हमने सोशल मीडिया इंस्टाग्राम पे पोस्ट करना शुरू किया था, तब मैं क्या करती थी, हम तीनों भाई बहन के जो जो फेवरेट गाने होते थे ना, उसको हम लोग हारमोनियम तबला पे परफॉर्म करते थे।
हम्म,
जैसे आओगे जब तुम हो साजना, मेरे ढोलना सुन, या फिर अ, अ, का, काफ़ी सारे जो आजकल के गाने जो हम लोग सोच भी नहीं सकते कि तबला हारमोनियम पे कैसे गाएं, वो हम लोगों ने स्टार्ट किया।
हम्म, हाँ।
और धीरे धीरे करते हमने देखा कि लोगों का बहुत प्यार मिला और जो जो ओरिजिनल क्रिएटर्स होते होते थे वो लोग भी मैसेज करते थे कि हमें काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी यूनिक लगा। काफ़ी सारे लोगों ने शेयर भी किया, तो अच्छा लगा हमें।
बिल्कुल, और अ, यही वजह है कि आपको अब एक अलग जो पहचान है वो मिल चुकी है। खादी की ब्रांड एम्बेसडर है आप, बिहार निर्वाचन आयोग की ब्रांड एम्बेसडर है। तो जब ये प्यार मिला तो क्या महसूस हुआ, क्योंकि ये एक जो है बहुत बड़ा सम्मान है आपके लिए भी, बिहार के लिए भी, मिथिलांचल के लिए भी, तो इसे कैसे आपने देखा ये प्यार?
मैं मैं मतलब ये बोलती हूँ कि ये ये बात इन इस बात ने मुझे का, काफ़ी सारे नए नए लोगों तक पहुँचा दिया। मैं अभी भारत वर्ष में जहाँ जहाँ कार्यक्रम कर रही हूँ या फिर भारत से भी बाहर जो लोग मुझे फॉलो करते हैं, तो वो उन लोगों को भी मालूम है, सब लोग जानते हैं अरे मैथिली को ये एम्बेसडर बनाया गया है।
हम्म, हम्म,
मैं कहीं भी साड़ी पहन करके जाती हूँ तो सब मुझसे पहले यही पूछते हैं, अरे ये साड़ी तो खादी की होगी ना वहाँ पे।
हम्म, हाँ।
तो अ, अभी महाराष्ट्र में मैं गई, वहाँ पे जो मुख्यमंत्री हैं, उप मुख्यमंत्री हैं, उन लोगों को भी मालूम था कि मैं एम्बेसडर बनी हूँ, सब लोग मुझे बधाई दे रहे थे।
हम्म।
तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा कि मेरी हर बात जब लोगों को मालूम होती है, मतलब मुझसे मुझे काफ़ी खुशी होती है।
क्योंकि ये अ, आपने जो कम उम्र में ये जो प्यार, जो शोहरत आपने हासिल की है, ये एक प्रेरणा है बाकी लड़कियों के लिए भी जो घर में अ, जो है गांव में रहकर पढ़ाई करती हैं, आप उनके लिए एक प्रेरणा बनी है Maithili.
Thank you, thank you. मुझे अपने आप को हमेशा ऐसे ही रखना है ताकि मैं सभी को मोटिवेट कर पाऊँ।
जी, और मैथिली साथ ही अगर बात करें तो आपको पहले अ, अपने बचपन का वो समय याद होगा जब ज़्यादा लड़कियां आगे नहीं बढ़ पाती थी, लेकिन आज जब लड़कियां ही आपके इंटरव्यूज़ करती हैं, आपके सामने आती हैं, तो क्या फील होता है ये देखकर?
मैं मैं एक्चुअली इस बात को रियलाइज़ नहीं कर पाई कभी अपने बचपन से लेके अभी तक कि ये बात जो लड़कियां आगे नहीं बढ़ पाती। मैं ये मानती हूँ कि हाँ, मुझसे पहले तक ऐसा बहुत हुआ हो, हो, होगा। अ, मतलब हमारी मम्मी के समय जब बहुत सारी आंटी लोग जब आती हैं मुझसे मिलती हैं तो वो मुझे काफ़ी लोग ऐसा बोलते हैं कि उस समय हमारे पिताजी ने हमें सपोर्ट नहीं किया, वरना हम भी ऑडिशन में सेलेक्ट हो गए थे। तो वो सब सुन के काफ़ी दुख होता है। लेकिन मैं काफ़ी भाग्यशाली हूँ और मैं जिस समय में हूँ ना, ये समय मुझे लगता है हमारे बिहार में भी सब लोग प्रमोट कर रहे हैं कि अ, लड़कियों को आगे बढ़ाना है। अभी जितने भी वर्कशॉप होते हैं तो मैं देखती हूँ कि रिजर्वेशन होता है लड़कियों के लिए कि इतना तो लड़कियों को रहना ही रहना है। तो मुझे लगता है वो समय जो था वो बीत गया है, जब लड़कियों को वो नहीं उतना स्टेज नहीं दिया जाता था।
हाँ, पहले लड़कियों को मौका नहीं मिलता था, अब उन्हें जो है यूं कह ले कि थाली भर भर के उन्हें मौका मिलता है आगे बढ़ने का।
अब अब बेच- अब बेचारे मुझे लगता है लड़के लोग के साथ नाइंसाफी हो रही है। मुझे भी अपने परिवार में मेरे भाइयों से भी बहुत अधिक प्यार मिलता है, वो भी अभी से नहीं, मैं बहुत छोटी थी तभी से जो राजकुमारी जैसा ट्रीट करना, तो मुझे काफ़ी दुख होता था मेरे भाई लोग के लिए। <laughs> तो मैं सपोर्ट करती हूँ, मैं मेंस के साथ हूँ, बॉयज़ के साथ हूँ।
ओके, तो ये मैथिली ने एक बड़ी बात कही है kashish news पे कि वो लड़कों के सपोर्ट में है, लड़के आगे बढ़े इसके सपोर्ट में है maithili thakur.